So hey guys, what's up and welcome back to the channel. And guys, video को स्टार्ट करने से पहले first shout out to Huzefa and second shout out to SC Hunter and third shout out to Thor Gaming. अगर दोस्तों आपको इस तरह का शाउट आउट चाहिए तो मेरे लेटेस्ट वीडियो के नीचे कोई भी एक कमेंट कर दीजिएगा। सो वेल गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक और new cloud gaming application. बहुत दिनों के बाद दोस्तों कोई new cloud gaming application launch हुई है एंड ट्रस्ट मी गाइस, ये जो एप्लीकेशन ये बहुत ही कमाल की है because दोस्तों आप यहाँ पर सभी गेम्स को फ्री में प्ले कर पाते हो। एंड गाइस, इस एप्लीकेशन का एक एडवांटेज ये भी है कि आपको इसमें गेम प्ले करने के लिए कोई भी चाइना नंबर या फिर अदर कंट्री के नंबर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप दोस्तों सिंपली अपनी जीमेल से इस एप्लीकेशन में लॉगिन कर सकते हो। एंड गाइस, अगर आपको लॉगिन करना नहीं आता है तो मैंने इस वीडियो में आपको बताया है कि जीमेल के थ्रू किस तरह से आप इस एप्लीकेशन में लॉगिन कर सकते हो। गाइस, मैंने वीडियो को ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं बनाया, इसलिए आप वीडियो को पूरा वॉच करना। एंड गाइस, अगर आप किसी भी स्टेप को मिस कर देते हो तो आपका गेम वर्क नहीं करेगा। तो चलिए गाइस, अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताता हूँ इस एप्लीकेशन के बारे में। So without wasting more time, let's begin the video. Okay guys, अब मैं आपको लेके आ चुका हूँ मेरी मोबाइल स्क्रीन पर। आपको सबसे पहले इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। मैंने आपको लिंक दे दिया है डिस्क्रिप्शन में। इस एप्लीकेशन का नाम है दोस्तों CloudGaming Zone. जैसे दोस्तों आप एप्लीकेशन को ओपन कर लोगे, यहाँ पर आपको साइन इन विथ ईमेल पर टैप कर देना है। इसके बाद आपको रजिस्टर पर टैप कर देना है। रजिस्टर पर टैप करने के बाद आपके पास यहाँ पर तीन सेक्शन आएंगे। पहले वाले सेक्शन में आपको अपने ईमेल को फिल कर देना है एंड दूसरे वाले सेक्शन में आपको गेट कैप्शन नेम दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको टैप कर देना है। थर्ड वाले सेक्शन में दोस्तों आपको एक पासवर्ड डाल देना है, मैंने पहले से डाल दिया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपने जो मेल डाली है उस पर आपका एक OTP आ जाएगा, जो कि आपको मिडल वाले सेक्शन में टाइप कर देना है। अब दोस्तों आपको रजिस्टर पर टैप कर देना है। रजिस्टर पर टैप करने के बाद आपके पास लॉगिन पेज आ जाएगा। आपको यहाँ पर सिंपली वही वाली जीमेल एंड पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेना है। जैसे दोस्तों आप लॉगिन कर लोगे, आपके पास एड देखने का ऑप्शन आएगा, तो आपको एड देख लेना है, क्योंकि दोस्तों आपको एड देखने से कॉइन मिलेंगे और कॉइन से ही आप गेम को प्ले कर पाओगे। यहाँ पर दोस्तों आपको एड को क्लोज कर देना है। जैसे ये एड खत्म हो जाए इसके बाद आप इस तरह की होम स्क्रीन पर आ जाओगे। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पास जो कॉइन है वो आ चुके हैं। दोस्तों ये एक न्यू एप्लीकेशन है, इसलिए इसमें बग्स आपको मिलेंगे। जैसे कि दोस्तों आप किसी भी गेम को ओपन करोगे तो आपको स्टार्ट बटन नहीं मिलेगा। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं GTA 5 को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि गेम को स्टार्ट करने का कोई भी ऑप्शन नहीं है। अब दोस्तों इसका सोल्यूशन ये है कि आपको इस एप्लीकेशन को सिंपली क्लोज कर देना है। इसके बाद अपने डाटा और वाईफाई को ऑफ कर लेना है और आपको फिर से उसी एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों मैं उसी एप्लीकेशन को फिर से ओपन कर लेता हूँ और जैसे ही आपके पास ये वाली एप्लीकेशन ओपन हो जाए, आपको सिंपली अपना वाईफाई या फिर डाटा कनेक्शन ऑन कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपके पास लोडिंग स्क्रीन आएगी तो आपको लाइब्रेरी में चले जाना है। अब दोस्तों इस एप्लीकेशन की लाइब्रेरी में आने के बाद आप जितने भी गेम्स देख पा रहे हो, ये सभी के सभी गेम्स प्लेएबल है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको GTA 4 game को प्ले करके दिखाने वाला हूँ। आपको सिंपली स्टार्ट बटन पर टैप करना है और आपको थोड़ा वेट करना है। इस एप्लीकेशन में दोस्तों आपको क्यू की कोई भी प्रॉब्लम नहीं मिलती, आपका जो गेम है वो इंस्टेंटली ओपन हो जाता है। टॉप राइट कॉर्नर में आपको सेटिंग्स का ऑप्शन भी मिल जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको वीडियो को 240p पे कर देना है और यहाँ पर फुल स्क्रीन मोड को आपको फिल कर देना है। ऐसा करने से दोस्तों आपका जो डाटा है वो थोड़ा कम खर्च होगा। यहाँ पर दोस्तों आप बटन्स को कस्टमाइज़ भी कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। जैसे कि दोस्तों आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, आप किसी भी बटन को कहीं पर भी रख सकते हो। कस्टमाइजेशन कंप्लीट होने के बाद आपको सेव बटन पर टैप कर देना, आपके जो बटन है वो सेव हो जाएंगे।
Anyway guys, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो गेम प्ले है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ चलता है। इस एप्लीकेशन में दोस्तों अपडेट से पहले भी मैंने गेम्स को प्ले करके देखा था एंड तब भी हमारा गेम बहुत ही ज़्यादा स्मूथ चल रहा था। बट दोस्तों अपडेट से पहले हमारा जो गेम है वो कुछ इस तरह से चलता था। गेम की जो स्क्रीन है वो यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड में दी जाती थी एंड जो कंट्रोल्स है वो लैंडस्केप मोड में आपको मिलते थे। एंड कंट्रोल्स में आप जिस भी बटन को प्रेस करते थे उसमें आपको कोई भी रिस्पॉन्स देखने के लिए नहीं मिलता था। बस हमारा जो प्लेयर है वो यहाँ पर थोड़ा बहुत मूव करता था। बट दोस्तों फाइनली ये जो बग है ये फिक्स कर दिया गया है एंड हमारा जो गेम है वो नेक्स्ट लेवल अच्छा चल रहा है। CloudGaming के थ्रू अगर आप गेमिंग करते हो तो आपको एक स्टेबल नेटवर्क की ज़रूरत होती है। यहाँ पर दोस्तों मेरा जो नेटवर्क है वो स्टेबल है, इसलिए मैं गेम को स्मूथली प्ले कर पा रहा हूँ। सो गाइस ये थी CloudGaming Zone application. अगर आपको आज के वीडियो में कुछ भी समझ में ना आए तो कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ लेना। ओके गाइस, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए गाइस, मैं मिलता हूँ आपको ऐसी किसी कमाल की वीडियो में। Thanks for watching.